नमस्कार गुरुबंत्व शोर में आप सभी का स्वागत है और मैं हूँ रशना बंसल और हमारे साथ हैं देश के सबसे बड़े गुरु एस्ट्रो साइंटिस जीडी वशिष्टु जी गुरुदे बहुत-बहुत स्वागत है आपका सूरे के सबसे नज़्दी बुद्ध ग्रह होता है देवो की सभा में बुद्ध को राचकुमार कहा गया है जोते शास्र में बुद्ध का एक महतवपूर्ण स्थान है और इसे एक शुब ग्रह माना जाता है लेकिन कुछ परसिथियों में या फिर आशुबकारी ग्रह के आज आपकी कुडली में बुद्ध की स्थिति के बारे में बात करेंगे राशियों की मताविक आपके दिन का हालत होगा ही और कौंकौं से विश्य होंगे अब यह जान लेते हैं बुद्ध ग्रहका आपकी बुद्धी से क्या कनेक्शन है सेहत और सुन्दता बढ़ाने वाले बुद्ध के अच्चूक उपाए कुर्णी में बुद्ध के महादर्शा के प्रभाव और उपाए की बार राश्यों के मुताबिक आपके दिन का हाल जानेंगे सुशो की शुरुबात करें लेकिन उससे पहले हमारे दर्शकों को में याद दिला दूँ फेस्बुक पर गुरु मंत्र पेज को लाइक कीजिए और गुरु देश सीधा आप अपने सवाल कर सकते हैं आपके सवालों का जवाब जरूर मिलेगा साथी टीवी स्क्रीन पर जो एमिल आइडी पर फ्लैश हो रही है उस पर आपको मेल करना है आपको इस शोपर कॉलर बनने का मौका मिलेगा और अगर आप गुरु देश पी संपर करना चाहते हैं तो तरीका बेहदासान है स्क्रीन पर फ्लाश हो रहे हैं नमबर्स पर आप कॉल कीजिए इसे ज्यादा तरीके और आपको कहां मिलेंगे सबसे पहले बात करते हैं मेश राशी वालों की आज भागे का अच्छा साथ प्राप्त होगा मन में एक नया उत्सा और जोज दिखाई देगा परिवार का सुक भी उत्तम स्थार प्राप्त होगा प्रन्तु वाहन के प्रती थोड़ी सावधानी बरतना बहुत ज़रूरी है व्रशवराशी व्रशवराशी के बच्छों के लिए तो आज दिन अच्छा है यानि की लिखाई पढ़ाई के लिए अच्छा दिन है बन्तु बाकी लोगों के लिए किसी भी परकार की कोई अप्रिया गटना भी गटित हो सकती है अगर क्रोध पर नियंतर नहीं रखा तो किसी भी तरह की समस्या का सामना भी करना पड़ेगा अरोग भी लग सकता है इसलिए हो सके तो सुबह सवेरे भूले नात पे थोड़ा सा जल चड़ा कर तब दिन की शुरुआत करें मित्रन राशी मित्रन राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत उत्तम है धारभी कारें में बड़ चड़के आप हिस्सा लेंगे कामकास में भी आपको सफलता मिलेगी आपके द्वारा यात्राएं भी हो सकती है और आपके सभाव में आज काफी गंभीरता और एकागरता की जलक देखने को मिलेगी तो यानि कुल मिला करके दिन काफी उत्ता रहता गुरुदेव शोकी शुरुबात करते हैं बुद्ध की आज हम बात कर रहे हैं बुद्ध का हमारी बुद्धी से भी कोई कनेक्शन है अभी तुमने कहा ना कि बुद्ध को राज कुमार की उपादी भी लिवी है और वो क्यों और सूरे के सबसे नस्दीपी हैं ये भी वासत्या है सूरे अगर हमारा पूरा शरीर है तो बुद्ध हमारी बुद्धी हमारी नसे ये सब कुछ ही बुद्ध है और अगर हमारे शरीर की नसे अच्छी ना हो तो पूरे का पूरा हमारा स्वास्त है हमारा शरीर की बेकार है और अगर बिद्धी अच्छी नहीं तो फिर सारा शरीर चाहे जितना मर्जी अच्छा हो वो किसी काम का नहीं और यही कारण की वज़े से इसको राजकुमार कहा गया है क्योंकि अगर हम राजा देखे तो वो सूर्य है यानि कि पुरा शरीर है लेकिर इसका राजकुमार यानि कि इसका खास जो मंत्री अगर वही ढंका ना हो तो पुरा शरीर विकार हो जाता है और इसी लिए जिस इनसान की जनम कुली के अंदर बुद्ध खराबी पे आ गया उसकी पहचान क्या क्या होगी सबसे पहले उसकी बुद्धी बहुत अवल दर्जे की हो ये हो दी सकता उसके अंदर धहरे की कमी हो जाती है उसके जो शरीर भी होता है वो पूरी तरह से उसका साथ नहीं देता और नसों की कमजोरी की वज़े से इंसान जिन्दगी के अंदर कोई भी काम पूरी ज़गा देर तक नहीं कर पाता या फिर ऐसी वज़ा आ जाती है कि जिसमें बेकार के काम वो लगातार करता चाहता है जितनी लोगों को जिन्दगी के अंदर डिप्रेशन की प्राबलम होती है जो पहले बहुत समझदार और अच्छे नज़र आते हैं लेकिन बाद में बड़े होने के बाद उनकी कादियत उल्टा गिरती चले जाती है और उनकी काम में सफसेस नी होते हैं या डिप्रेशन में चले जाते है बिड़ा इन लोगों का खास तोर पे बुद्ध खराब होता है क्योंकि जब भी जनम कुली के अंदर मंगल और बुद्ध का मेल किसी भी आवस्ता के अंदर बन जाए या तो आदमी बहुत ही काम याब होता है बहुत डड़ीगेड होता अपने कामों के लिए या फिर काम ना मिलने की वज़े से डिप्रेशन में होता है और एक सोच उसके दिमाग में अगर किसी चीज़ के बती बन गई और वो नेगटिव बन गई तो वो उसको भी बड़ी शिद्ध से निपाता है और उस सोच से बाहर नहीं जाता है ये बुद्ध की खासियत है और बुद्ध अकेला हो जनमकुली में अच्छे ग्रहों की द्रश्टी के साथ में हो अच्छे घर में हो तो इंसान टॉप का वेपारी बनता है टॉप का एडवाईजर बनता है हर किसी के साथ मिलन सारी उसकी बहुत अच्छी होती है और इंसान देखनी में सुन्दर अच्छा भलाई न लगे लेकिन दिमा का अच्छा और सुन्दर वो बहुत होता है और ऐसा इंसान, जिंदगी के अरदर जिस तरफ पे पैदा हुआ है उस वर जितनी जो सम्रदी हो उससे कहीं ज़्यादा सम्रदी वो अपने जीवन में अरजित करता है और समाज के अंदर भी अपना एक अच्छा नाम बना कर चलता है बुद अगर जिनके अच्छे होते हैं उसके अंदर सबसे बड़े खासियत होती है कि जैसा इंसान सामने खड़ा हो वो उसी तरह की बात करता है और मीठा बनके वाक पटता के साफ में अपने काम निकलवाने वो बखुब भी जानता है इसको बोलते हैं अच्छा बुद और ये अच्छे बुद वाले वो बाठीक है कि बहुत पतले नहीं रह पाते हैं थोड़े से मोटे और बेडोल से तो जरूर हो जाते हैं लेकिन इनका दिमाग बहुत सक्षम होता है और बुद अगर खराब हो जाए तो जितनी तरह की बिमारियों का आप नाम लो उतनी शरीम में हो सकते हैं कहने का मलब जिल लोगों को अलसर जैसी मुसीबत हो जाती है पेट के अंदर जखम हो जाते हैं जिनको गया सैसिरीटी की प्राबलम एक्स्टीम तक पहुंचती है जिल लोगों की नसे डैमेज होने लगती है एक्तिजाब ऐसा बनता है जो धीरे धीरे करके नसों को खाता चला जाता है इन सब का बुद्ध बहुत खराब होता है और बुद्ध अकेला ही अच्छा जब किसी ग्रह के साथ जुड़ता है अगर अच्छे ग्रह के साथ जुड़ गया तो बहुत अच्छा करेगा अगर बुरे ग्रह के साथ जुड़ गया तो बहुत बुरा करेगा इ ऐसे अपने दुश्मन भस्पदी के साथ अगर यह जोड़ गया तो इसने सिर्फ इंसान को उपदेशक बना देना है कहने का मतलब कुछ समझ में आये ना आये लेकिन दूसरों को उपदेश दिना ऐसे इंसान की आदत दो दाती है बे मतलब के ख्याली पलाव बनाते चले जा और अगर यह मंगल के साथ हो जै तो ऐसे में इंसान को गुस्दा चड़ना, मेंटली प्राप्लम माना, नसों के अंदर दिक्कत आकर के हाग पाव का टेड़ा होना, यह सारी प्राप्लम में दे गयता है सबसे उत्तम ये होता है सूरे के साथ अगर सूरे के साथ बुद्ध बैठ किया तो फिर तो ये परमात्मा की दिया से हर तरह से उत्तम जिन्दगी बनाता है सोच, विचाथ और अपना शरीर दोनों एकठे काम करते है जिसके चलते हुए इनसान मैनत करके जिन्दगी के अंदर बहुत अच्छे मुकाम तक पहुंच सकता है और साथ ही शरीर के अंदर रोग कम से कम होते है लेकिन सूरे के साथ जुड़ करके इसकी एक खासियर बनती है बटा वो ये कि आखरी समय जब आता है इनसान का तो बिना दुख पाई एक जटके के साथ चला जाता है उसको बहुत ज़़ा कश्णी सेने पड़ते है इसके वे पे जब बुद्ध का संबंद शनी के साथ हो जाए तो ऐसे में अगर शनी खराब है तो इनसान को बहुत तरह के रोग लग जाते है ऐसे इनसान के शरीर की ताकत बिलकुल धिरे धिरे करके खत्म हो जाती है और इनसान एक के बाद दूसी के बाद तीसरी बीमारी के साथ ग्रसीत होता चला जाता है और जोडों के दर्ध उसको बहुत सताते है फिर अगर बुद्ध का सम्मंद राहू के साथ हो गया तो या तो इनसान इतने तेज दिमाग का होगा कि जिसके अंदर वो एक रिसर्चर बन सके एक वैज्यानिक बन सके किसी भी चीज़ की खोच कर सके और जिनगी के अंदर बहुत उत्तम बहे लेकिन अगर ये खराब वस्ता के अंदर सम्मंद हो गया तो इनसान का दिमाग पूरी तरह से कामिनी करता है डिप्रेशन के महौल बनते हैं बार बार धोका खाता है और मूरी सा होकर के अपनों को कुछ नहीं समझता और अकेला जीवन वेपन करने की तरफ चल परता है और अपने जीवन साथी के अंदर भी खोट निकाल निकाल के अपनी जिनगी को नर्फ बना करता है और सबसे बुरे हलाद पहला होते हैं जब बुद के साथ के तू मिलता है ये एक योग ऐसा है कि इनसान की अकल ही उसकी दुश्वन होते है और ऐसी अवस्था के अंदर होता क्या है बटा इनसान दूसरे को कहता है मैं बहुत काबिल हूँ मैं सब कुछ कर सकता हूँ और एक के आनमी सामने जुक भी जाएगा और जुक करके काम भी करने की कोशिश करेगा लेकिन जैसे ही उसे इनसान के पास से दूँच आएगा उसे इनसान का घमंड चरम सीमा पे होता है और वो फिर कहता ये है कि मेरा जो मालिक है न सही माइने में मुझसे एरवाइज लेके कामा और ऐसे लोगों कमर, पैर, पेशावाली जगह से संबंदित भी दिखते बहुत आती है और इनकी नसों में दिखते आती है ऐसा इनसान जिंदगी में कभी वेपार नहीं कर पाता और अगर करे तो बहुत जल्दी जल्दी वेपार है तो बुद्ध क्या अब देखिये कितना बड़ा संबंद है हमारे शरीर के साथ, हमारी बुद्धी के साथ में हमारी रोसमर्दा की जिंदगी के साथ में और इसके साथ ही बुद्ध के स्थान हमारे शरीर में कहां कहां नसों पर इसका प्रब्त होए हमारे डांत, हमारे जीम, हमारा गला ये सब बुद्ध की ही स्थान है और जब बुद्ध खराब होगा तो इन सब हिस्सों में से कहीं पर भी पापलम आ जाएगी और अगर बुद्ध अच्छा हुआ तो बटा इनमें से किसी हिस्से में दिक्कत नहीं आती और इनसान जिन्गी में सदा ही खुशाव रहता है बादशीत गुद्ध से आगी भी जारी तहेगी लेकिन सलहार कर्क, सिंग और कर्ण्या राशी वाले जाने उनका आज का दिन कैसा रहेगा कर्क राशी सुख की काफी अच्छी अनुभूती रहेगी शुभ समचारों की प्राप्ती होगी और कामकाज में मेनत के अनुसार आपको सफलता प्राप्त होगी सिंग राशी सिंग राशी वालों के लिए आज का दिन उत्तम नहीं है खास तोर पे अगर आप आज के दिन जिद्धी हो गए क्योंकि आप हर काम अपने अनुसार करने की कुशिश करेंगे और जिसके चलते हुए घर परिवार में भी कोई नो कोई तनाव खड़ा हो सकता है मन में नकात्मक वेचार उत्मन होंगे कन्या राशी के लोग आज बे मतलब के वाद विवाद से अगर दूर रहे तो जाला उत्म होगा फिर हर तरह से दिन उत्म होगा नित्रों का अच्छा साथ मिलेगा यात्राओं का भी योग बना हुआ वो भी हो सकती है और कामकाज में मिला जुला फल प्राप्थ होगा और परिवार का सुख से योग प्राप्थ होगा गुरुदेव आगे बढ़ते हुए एक और लाइब कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं लखनों से छवी श्रिवास्तव बहुत बहुत स्वागत है छवी तब से पहले आप अपनी जन कीति थी जन का वाल जन का स्थान बताएए फिर गुरुदेव से सवाल पूछिए मेरा नाम छवी श्रिवास्तव है मेरा जन 5 सतंबर 1998 में हुआ था मैं 12 बजे हुई थी लखनाओं में मैं अभी BBA कर रही हूँ और मैंने अपने आगे घरेशी के लिए सोचा है कि मैं MBA करूँ तो मैं यह जानना चाती हूँ कि क्या वो मेरे लिए सही है क्या मुझे आगे सफलता मिलेगी की नहीं बड़ा जो तुमारी जनम कुनली है यह सिर्फ और सिर्फ तुमारे सभाव पर अधारी थी कुमारे पूरे भागय को तैर करती है शनी पांच में घर का कभी भी स्थिर काम नहीं देता नौकरियें देता है लेकिन ऐसी नौकरियें जिनके अंदर समय समय पर यह उपर काफी पदलाब हो लेकिन दूसरा एक और योग है ब्रस्पती की दरिश्टी सूर्य के उपर यह योग बहुत ही उत्तम है जो साफ और पर कहता है कि तुम बहुत लगी हो और तुमें बहुत अच्छी नौकरिय मिलेगी और वाके मेनिग्मेंट से संबंदी नौकरिये तुमारे लिए बहुत लेकिन अब बात क्या है अगर तुमारा सभाव गुसे वाला चिच्छड़ा पन रहा लोगों के अंदर कम्यें निकालने वाला अगर सभाव डेवल्ट हुआ तो तुम कहीं काम जाब नहीं होगी इसकी विप्रीत अगर तुमने अपने अंदर धैरे रखा दूसरों का मन र हुए काम को भी पूरे तरह से अक्रिशिट करना अगर ये वाली कला तुम में आगे तो तुम अपनी जिंदगी के अंदर बेंतहा काम जाब होगी और फिर बढ़ती उम्र के साथ में तुम्हें इतना धन और इतना मान मिलेगा कि तुमारा बुरापा बहुत ही खुशाली बना होगा ठीक है लेकिन इसके विपरित अगर तुमारा घर कहीं से उचा और कहीं से नीचा हुआ तो ये भी तुमारे भागे के लिए चोटता रख होगा इसलिए जो तुमारे घर का जो ग्राउंड फ्लोर है जो में जमीन है एक तो वो रोड के लेवल से नीचे ना उत्रही अच्छा रहेगा और जितनी भी बादा है वो मात्र एक योग के काराने में उसका उपाई देने जा रहा हो बिटा अगर यह उपाई कर लिया तो मन की शांती घर के अंदर की सुख शांती उत्तम होगी मां के हालात अच्छे होंगे आगे जिनगी में साबुद बदाम, 300 ग्राम काले तेज, सफेद तेल यानि की 1.500 ग्राम मिक्स करके वो रखने हैं तुम्हें और साथी 300 ग्राम सरसो का तेल और 30 सिगरेट प्लें जो बिना फिल्टर के होती है वो आपने लेनी है रजे और 3 नादिय लेने हैं इनको लेके एक ही जगा में सार परी जिन्दी में बहुत ही अच्छे स्थार पर पहुंचो और दूसरा जब भी किसी गरीब लड़की की शादी हो बिटा उसके अंदर संदूक, ट्रंग, कुछ भी जो लोहे का बना हुआ है अगर ये तुम दान देती रहोगी तो सारी जिन्दी तुमारी खुशाली से ब काम जब मिलने की बारी आएगी तब तकलीफे बहुत आईगी लेकिन ये उपाई से ये तकलीफे सारी हज जाएंगी और तुम जिन्दी में अच्छा काम जाबी का स्तर पाऊ गुरुदेव बाचीर का सिल्सिला आपसे हम आगी भी जारी रखेंगे लेकिन इस वक्त एक फेस्बुक कॉलर पूनम आगरा से हमारे साथ जोग गई है बहुत बहुत स्वागत है आपका सबसे पहला आपनी जन के तिती जन का वक्त और जन का स्थान बता दीजे फिर गुरुदेव से सवाल पूछिए गुरुदेव जैन माटता थी जी मेरा नाम पूनम है और 6 दिसंबर 1981 मेरी जनम देठ है मेरा जनम टाइम है बाइस पचाव राट को और जनम इस्थान है उज्जे सवाल क्या है आपका जी मेरा ये सवाल है कि मेरा जो कॉस्मेटिक का मैंने काम डाला है करीब आत्मों मेंने हो गए वह बिल्कुल नहीं चलना है गुरू जी और मेरे हज़बन का भी कोई काम काज नहीं चलना है बैटा तुमारे जनम पूनली है तो काफी अच्छी और जो खास और पे मेनत करने के लिए और मेनत करके किसी भी काम को आगे बढ़ाने के लिए बहुत होता मैं प्रतु तुमारे जनम कुली के अंदर अभी जो समय चल रहा बैटा वो पूरा अच्छा नहीं है उसके अंदर शुक्र और शरी यानि कि शुक्र के राहू की महादशा के अंदर शुक्र काम कर रहा है जिसकी वज़े से ये चौथे घर में बैठा हुआ घर के अंदर के सुक्षांती, समरदी, पती-पती के सुक इनके अंदर कमशोरी दे रहा है और इस वक्त में खास तोर पे अगर तुमने अपने घर के अंदर किसी भी तरह की तोर्फोर करवाई या रिपेरिंग करवाई या घर बदला या नया खरीदा तो ये खास طور पे दवाईयों के लिए दिखते देगा, जाने कि घर में किसी ने किसी की दवाईया आएंगी, पैसे की जबंपूंजी के लिए ये खराबी के आहलाद बना देगा, घर के अंदर की सुक्षांती को खराब करता चला जाएगा और घर में जितनी ज़्यादा सील धुले चावल ये कव्यों को खिलाना बेहर जरूरी होगा और इसके साथ ही हर बेस्पतिवार को छेसो ग्राम चनी की डाल ले करके बेटा उसे मंदिर पे देना मत्र इतना सोपाई करके दीख लो तुमारा कामकास भी चलेगा तुमारे पती का भी चलेगा घर के अंदर कलेश होंगे और पूंजी भी जमा होगे मत्र इतने सोपाई करने पे और अगर चातियों के जिन्दगी के अंदर कामकास बहुत अच्छी तरकी पे रहे तो बिटा घर में एक कुता जरूर पालो कुता पालने के बाद तुमारी हर तरह की कमिये घर से खत मोचा दाता खुश यह गुरुदेव आगी बढ़ते हुए कॉलर से बात कर लेते हैं शिम्ला से हमारे कॉलर राहीम राज शर्मा हमारे साथ जोड़ गया है बहुत बहुत स्वागत है आपका सबसे पहला आप अपनी जन्द की तिथी जन्द का बस और जन्द का स्थान बता दीजे फिर सबस्क्राइब तक बहुत कर रहा है कॉंपिटिशन की तेजारी कर रहा लेकिन इसको सफल्का नीम नहीं रही हुए और बीट एक बच्चे में किया है इंजरी उसे किया है इसको सफलता मिले और जिस तरह से पर्यास कर रहा है उसके लिए उपायदी बिताएं और आशिरवादी बड़ा इसकी कुंड़ी परमात्मा की दिया से बहुत अच्छी है डरने की तुम्हें जरूरत है नहीं और ये बहुत अच्छी जॉब पर भी जाएगा और जिन्दी के अंदर अच्छा रहेगा लेकिन बात यही है जो तुमने गुड़ गेहूं का उपाई किया है बटा उस गुड़ गेहूं का उपाई किये बिना इसका बेड़ा पार नहीं था अब तो जो द्रश्टी हिंद व्यान invert येटी है बेटा दैस द्रश्टी हिंद व्यान वैध्तियों को हजए मिने बाद खाना किलाते हो पास और वो जो सोने का फोकला मंका जो गले में धारन किया हुआ तो उसको हर बुद्वार को दूद के साथ होना ना पूले पास एक ये और हर रोज के सरका तिलग नाभी जुबान और माते पर लगाए और सिर्फ कुत्तों की सिवा करता है मात रे इतना सा उपाए करो बेटा और ये उपाए होने के बार में जो इसकी वाके में सक्सेस की डेटा आ रही है वो आ रही है जब इसकी नौकरी लग जाएगी और वो है 9 मार्च 2018 9 मार्च 2018 के बार इसकी जिन्दगी के अंदर कामकाज के लिए कोई बुरा वक्त नी बचेगा और परमात्मा के लिए ऐसी जिन्दगी में बहुत अच्छा काम या ठीक है बटा सुख देगा था खुश चरिक और इसी के साथ यहां रुक रहे हैं बहुत छोड़े से ब्रेक के लिए ब्रेक से लौतेंगे तो जानेंगे बुर्धु से जुड़ा हुआ सबसे खास गुरुमंत्र और साती साथ हमारे दर्शकों को मैं बता दूँ गुरुमंत्र तो आपकी समस्याओं का समाधान दे ही रहे हैं लेकिन अगर आप अपनी जिन्दगी से जुड़ा हुआ कोई भी सवाल खुद जानना चाहते हैं तो तरीका बेहदासान है आप अपने फोन में ठलमा अलग्ट एफ डाउनलोड कीजिए और अपनी जिन्दगी से जुड़ा हुआ हर सवाल का जवाब आप खुद जान सकते हैं आज हम बात कर रहे हैं बुद्धु ग्रह के बुरे योग से कैसे बचा जाए वेदे से आगरी हम बाचीत जारी रखेंगे लेकिन फिलहार जान लेते हैं तुला, विशिक और धनू राशी वालों का आज का दिन का हाल तुला, राशी वालों के लिए आज का दिन थोड़ा खटा मिठा है आज किसीने किसी मंगली कारे में आप शामिल हो सकते हैं नएने लोगों के साथ में संबंद भी स्थापित होंगे प्यंतु परिवार में किसी का स्वास्ते खराब हो सकता है और आपने शरीर में भी आपको अहलस्य उसकी भी परधानता नजर आएगी वरश्चिक राशी वरश्चिक राशी वालों के लिए कुल मिलाकर के दिन का समय तो उत्तम है जिसमें आपका व्यक्तित्यों काफी परभावशाली भी बना रहेगा परिवार के सदस्यों के साथ अच्छा दिन व्यतित होगा कामकास में भी सफलता मिलेगी प्रन्तु शाम होते का बे मतलव का कोई आरोप आपके उपर लग सकता है या कोई ऐसे घटना घटित हो सकती है जो आपको विश्रित कर दे और गुसा चड़ाएं जनुराशी जनुराशी वाले आज हो सकता है कि किसी मांगली कारे में शामिल हो प्रन्तु बाकी का दिन बहुत ज़ादा उत्तम दिखाई नहीं दे रहा परिवार में या किसी अपने के साथ में कोई भी प्राबलम पैदा हो सकती है और घर में किसी न किसी को स्वास्ते से संबंदे दिक्कत भी हो सकती है वे मतलगा वाद वेवाद परशानी का कारण बन सकता है गुदर बात आज हम बुद्ध की कर रहे हैं आपसे बात हो रही थी क्योंकि एक बुद्ध ही ऐसा ग्रह है जो इनसान को बहुत ही संबर रूप देता है साफ तवचा देता है और इनसान को दिमाग का गुन और संबरता का गुन दोनों ही तोफे में देता है लेकिन प्राबलम ये है कि जब ये खराब होता है तो इनसान के संबरता को भी खराब करता है और उसकी बुद्धी को भी खराब करता है गुद्धी को भी खराब करता है गुद्धी को भी खराब करता है गुद्धी को बढ़ाता है डेप्रेशन के महौल देता है तो जो मैंने पीछे हालाद बताई सारे चाहे किसी भी तरह की खरादी हो आपको उपाई एक ही बताऊंगा जिससे कि ये हर मुसीवत को दूर किया जा सकता है और अगर सुंदर्दा से सम्मंदिर भी दिक्कत आपको है देखो जिनके तो जनम कुल्णी में बैठ गया वो तो अलड़ी सुंदर है उनको तो किसी चीज की जूर्ट नहीं है लेकिन जिनके वाके में उप में दिक्कत आ रही है और वाके में बुद्ध खराबी के उपर है उनके लिए उपाई ये और चाहे कामकाज में चाहे बुद्ध में किसी बी तरह की दिक्ते हों ये उपाई बहुत ही कारगर रहेगा और वे उपाई क्या है एक कांसे की थाली लीजिए कांसे की थाली के अंदर उसको पूरा देसी घान से भर दीजिए और उपर तक जैसे धेरी लगा देते इस तरह से कांसे की थाली में देसी खाल बर दीजिए उसके बाद देसी घी गाए का देसी घी लेकर के उसको पूरा अक्तर कर दीजिए देसी खान को और उसके उपर बारा कपूर की टिक्की वो रख दीजिए उसके बाद इस थाली को लेकर के किसी बैते जल के पास में जाना और जाकर के थाली अपने हाथ में पकड़ के रखे लेकिन ये देशी खान, घी और जो कपूर के टिके हैं इनको जल प्रवा करते है और वहीं के मिट्टी लेकर के बैटा उसको अच्छी तरह से मांच के साफ करना है ताकि थाली के ऊपर से सारी चिकनाई उतर जाएं और उस थाली को घर पे लेकिए आना है और उस थाली के अंदर आप खाना-खाना शुरू करें जो भी आपने खाना खाना है उस थाली को ज़रूप रयोग करते रहे धीरे धीरे करके ये आपके जितनी भी बुद्ध ग्रह से संबन्दी दिखते हैं इन सब को ये खत्म कर देगा गुरुदेश जिसकरा हर ग्रह की एक महादशा होती है बुद्ध की भी कोई महादशा होगी और अगर महादशा है तो उससे प्रभाव कैसा पड़ेगा जिन्दगी पर क्या कुछ उपाय किये जा सकते हैं बुद्ध की महादशा सत्रा साल की होती है और इसके अंदर जो खास चीज़ है अगर बुद्ध अच्छा तो वहीं सत्रा साल इंसान को फर्ष से अर्ष पे ले जाते हैं और जिन्दगी के अंदर इंसान अपनी मेनज से अपनी बुद्धी से अपनी पूरी पहचान बनाता है लेकिन अगर ये खराब हो जाए तो पहले से अगर अच्छे हलात भी चले आए तो ये इंसान को उल्टा डुबो देता है, रोग दे देता है, बिमारी ये तो है ही है और उल्टा दिमाग के हालात ऐसे बना देता है कि जिसे की दूसरों के साथ में सोची नहीं मिल पाती और प्लानिंग की बुद्धी को जाती बुद्धी अगर महादशा आए और बच्चे के सोच समझ में सभाव में एक बहुत बड़ा फर्क अगर आ जाए और इलाज करने के बावजूर भी उसको कहीं से भी सुकून नाम मिल रहा हो और उसके हलात अच्छे ना हो रहे हो तो तब एक उपाई बहुत ज़रूरी होगा और वो उपाई क्या है यह बीच में से नाक छेदन करवाना क्योंकि यह जो हमारा तालू है यहां से जब हम नाक को पंचर करते हैं तो यहां पर की जो नसे हैं यह खुल जाती है इनकी ब्लॉकेज ही बुद्ध की खराबी होती है और यहां पंचर करने से इस जगा खुलती है और उससे सभाव भी उससे शरीव भी उससे प्लानिक की बुद्धी भी ये सारी अपने आप डेवलब होने लगती है तो बुद्ध के महादशा हो और खराब हो बुद्ध और किसी भी तरह के समझाने पर भी इंसान ना समझ पाता हो तो उसको 96 दिन के लिए ये सोने की या चांदी की एक तार डाल के रखनी बहुत जरूरी है और इसको कर लेने पे महादशा अगर बुद्ध की चल रही है और वो खराब है तो उसको अच्छा किया जा सकता है बाचीत का सिरसला आगी भी जारी रहेगा लेकिन फिलहाल जानते हैं मकर, कुम्भो और मीन राशी वालों का आज कर दिन कैसा रहेगा मकर राशी, मकर राशी वालों का दिन थोड़ा खटा मिठा है इसके अंदर पढ़ाई करने वाले बच्चों का मन आज पढ़ाई के अंदर पूरी तरह से नहीं लगेगा किसी व्यक्ति के सहयोग से या साहिता से लाब दाख फलो की तापती तो होगी प्रन्तु स्वास्थे के लिए थोड़ा सचेत रहना पड़ेगा इसमें कुछ न कुछ पाबलम हो सकती है उम राशी वालों के लिए आज का दिन बहुत उत्तम है हर तरह से परिवार का सुख मिलेगा आज के दिन आपको अपनी मेहनत और समझदारी से जीवन को सुख में बनाने में मदद मिलेगी बड़ों का आदर सतकार करने में आप आगे रहेंगे हर तरह से खुश बरा दिन ह और इसी परकाई मीन राशी मीन राशी वालों के लिए भी आज का दिन बहुत उत्तम है परिवार का हर तरह का सुख प्राप्थ होगा मन पर संद रहेगा मन में नया उत्सा और जोज दिखाई देगा और कामकाज भी बहुत उत्तम रहे गा गुदेव बुद्ध की महादशा आपने बताए उसके उपाइभी बताए कैसे कर सकते हैं अब बुद्ध की सबसे बड़ी बुराई को नहीं पर जाए और ये जब खराबी के उपर आजाए और शनी के घरो में हो या शनी के साथ संबन में हो तो इंसान को खाली बेठाने का काम करता उसका कोई काम नहीं चलने देता और एक वैसे ही कहावत है ना कि पहले समय में तो ये बोला करते थे कि इंसान का अगर नशा में ना बिका तो वो कुछ्रुनी जीवन में कर सकता ये बास सकते हैं और रियालिटी में जिसका बुद् कि अदर कोई दता नहीं मता और जित्रे भी लोग अपनी जिन्दगी के अंदर सारी कोशिशे करके भी कभी किसी दंदे को नहीं कर पाए और किसी में काम जाब अगर नहीं हुए तो उनको समझ जाना चाहिए कि उनका बुद्धराम है और लो इसका एक मात्र इलाज है बट तोदो लो चाचा लो अपनी समर्था के अनुसार जितने मर्जी ले सकते हो। लेकिन दो दुकानों से बराबर के आम लेने हैं और लेकर के वो घर मी लेके आने बैटा, वही पर गरीबों के अंदर बांटाने हैं और इस परकार से तर्ताली जिन करना बेहत जरूरी है और जिनका ये बुद्ध खराब होता है बैटा, उनको हर साल तर्ताली जिन ये उपाय करना बहुत जरूरी है अगर ये उपाय करेंगे, उसके बाद उनका धंदाना हो ऐसा नहीं हो सकता परमात्मा की देया से ये बुद्ध और शरी मिलकर के क्रिपा करेंगे, ये बुद्ध और शरी की बुरी एनर्जी हर जाएगी और बाकी ग्रहूं का जो असर है वो आपकी कुली पर पबल होकर के आपको काम जरूर देगा, अच्छी बुद्धी जरूर देगा और आपकी एक्षी वर्किंग को वो सामने लेके आएगा, तो यो पाई करो बटा, इस सबसे बुरे योग को अपने जीवन से आप सोर दूर बगा सकता आगी बड़े शो में हो, लेकिन उससे पहले हमारे दर्शकों को मैं याद दिला दू, टीवी स्क्रीन पर जो एमिल आइडी सक फ्लाश हो रही है, उस तर आप मेल कीजिए आपको इस शोपर कॉलर बनने का मौका मिलेगा, और अगर आप गुरुदेव से संपर्ख करना चाहते हैं, तो स्क्रीन पर फ्लाश हो रहे नमबर्स पर आप कॉल कीजिए गुर्देव बाचीत का सिर्फिल आगी बढ़ाते हैं लाइव कॉलर हमारे साथ जुर गये हैं, उनसे हम बाचीत कर देते हैं, आप पे इंडोर से पंकज फुलाल हमारे साथ जुर गये हैं, बहुत-बहुत स्वागत है आपका, सबसे पहले आप अपनी जन की तिथी, जन क सवात्म और जन का स्थान बताईए, फिर आप अपना सवाल बूच सकते हैं कहते हैं कि हर तरह की हिम्मत, ना पिता से अमीद, ना पोतर से अमीद, अपनी ही मेनज से अपने आपको काबिल बनाएगा, बाच सबते हैं, लेकिन लगन में बैठे हुए सूरे तब तक काम नहीं करते, अगर सात्वा घर खाली हो, जब तक इंसान की शादी ना हो जाए, अगर जिन्दगी के अंदर पूरी काम जाबी चाहिए तो शादी होनी पहले बहुत ज़रूरी है, और तब काम कास के लिए अच्छे अहलाद बनेगे पहली बात लिए, दूसरी बात, तुमारी कुम्ली के अंदर अश्टम भाव का बैठा हुआ केतु, ये घर के अंदर ए तो इनसान का पैसा भी बरबाद कर देता है, घर के महौल को खराब कर देता है, और इनसान को घर छोड़के यानि की शहर छोड़के भगाने का काम कर देता है, इसलिए घर में कभी पश्चिंग की रसोई ना बने, ये तिसलिए, अब आ गया में गया, बहस बती, ये ही तो इसको ठीक करने के लिए, सबसे पहले हर साल काला सफेड कंबल ये ले करके अपने सर से साथ बार उतार के इसको बेटा मंदिर में दो, और जितने भी बार तुमारा मन करें, हफ्ते में, महीने में, आठ केले ले करके मंदिर में ज़रूर दिया करो, और राज चलते अंदर देना और इसके लिए तुम ब्रस्पतिवार का दिन चलो तो सबसे उत्तम होगा ठीक है जितना जला तन पे फिर सोना धारन करोगे तुम्हें जिन्दगी के अंदर उतने ही सुख मिलेगे जितना भाई और पिता का साथ रखोगे अपने कजन वेवर्स का साथ रखोग बेटा जिन्दगी के अंदर उतनी ही त्रक्की होगी लेकिन शुरुवात है जिस दिन शादी हो जाए उसके बाद काम्याबी के योग है पहले नहीं है तो बेटा यो उपाई करो जिन्दगी के अंदर काम्याबी भी है और सरकारी नौकरी भी जरूर है दाता सकते हैं अगर आप हमारे शो पर लाइफ सवाल पूछना चाहते हैं तो गुरुमंत्र एट आई टीवी नेटवर्क डाट कॉम पर आप मेल कीजिए मेल करते वक्त इस बात का जिक्री कर दीजेगा हमारी टीम आप से खुछ संपर्ग करेगी और अगर आप गुरुदेश से सीधा संपर्ग करना चाहते हैं तो टीवी पर नीचे लिखे नमबर्स पर आप कॉल कीजिए गुरुदेश चुक्यप शो खत्म होने का वक्त आ गया है लेकिन उससे पहले हमेशा की तरह आप से आज का खास गुरुमंत्र जान लेते हैं कर चाते है या आपके गड़र के अंदर दांतों की समस्थ्य है difference खाली और खोकली हो जाना कभी किसी के दान तर्दी तूड़ चाना नंसूरों के अंदर किसी तरह की बद्दू का पैदा होना इस तरह की अगर पाप्लम हैं और पेट की नसों से संबंदिर अगर दिखते जादा है तो फिर घर के अंदर काम काज भी कभी पूरे जादा अच्छे नहीं चलेंगे इसके विप्रीत इंसान का रोजहान ये कला की तरफ जादा होता है गाने बजानी की तरफ जादा होता है गाने सुननी की तरफ जादा होता है और कोशिश सीप, कौडिये, ढोलकी, तबला, सितार, गिटार, मनी प्लांट, रबर प्लांट, तुलसी, अगर ये चीज घर में जादा हो, तो ये बुद्ध की खराबी लगातार बड़ी रहती है, एक सबसे अहम बात, जिन लोगों के दार जल्दी तूटते हैं, जिन लोगों को मसूरो तुलसी का परयोग करेंगे, उनकी तकलिशे और बढ़ेंगे, इसलिए ऐसे लोगों को तुलसी रस और तुलसी का परयोग जादा नहीं करना चाहिए, इसके विप्रिक ये चीज़ें जो मैंने अभी बताई है, ये घर में नहीं होनी चाहिए, इनसे बचाब करते हैं, लोगों को ये कारिया, सेम थाली वही रहेगी, लेकिन देसी खान और देसी घी और कपूर की टिके हर तीन मीने बाद उसी थाली में बरके उनकर जल परवा करके, वही पर दो तीन बार दोही की मिटी से मान के चिकनाई खटा के घर पे लाकर उसी को परयोग करना बहुत अगर हर मेंबर कर ले तो सबसे उपर, तो बेटा, बुद्ध को अच्छा रखो, सारी जिंदगी अच्छी रहेगी, बुद्ध को अच्छा रखा तो स्वास्ते अच्छा, बुद्ध को अच्छा रखा तो धंदा अच्छा, कामकास अच्छा, और बुद्ध को अच्छा तो आज का शो देखने के बाद आपको अपनी कुंडली में बुद्ध से जुड़े हुई हर समस्या का समाधान जरूर मिल गया होगा बस आप गुरूदेव के बताय हुए लक्षनों को याद रखिए और उपाय करते रहिए आज के लिए से फितना ही गुरूदेव बहुत बहुत धन्यवाद आपका मातरानी सब को सुखी रखे खुशिया बख्शे लादी आज के लिए बखितना ही लेकिन कल एक खांस विशे के साथ फर से हाजर होंगे अभी दीजिये जाज़र नमस्कार